नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ। दोस्तों, आप सभी की सेवा में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, डॉक्टरों और वैज्ञानिकों के शोध से यह पता चला है कि संभोग कई रोगों से हमारे शरीर को बचाता है। विवाहित जीवन एक दूसरे को सुख, अपनापन और संभोग सुख देने के साथ साथ एक दूसरे के स्वास्थ्य और सौंदर्य को बनाए रखने में भी मदद करता है। सेक्स के दौरान हमारे शरीर से एस्ट्रोजन नामक हार्मोन निकलता है, जिससे जो हमें ऑस्टियोपोरोसिस नामक बीमारी से बचाता है। इसके कारण हमारी त्वचा सुंदर, चिकनी और चमकदार भी बनी रहती है। एस्ट्रोजन हमारे शरीर के लिए एक वरदान है, जो हमें एक अद्भुत सुख की अनुभूति कराता है। नियमित रूप से सफल संभोग करने वाले साथी अक्सर अधिक स्वस्थ और सुखी देखे जाते हैं। उनकी सुंदरता भी अधिक समय उम्र तक बनी रहती है और यौवन खिलता रहता है। उनमें आत्मविश्वास, उत्तेजना और उमंग भी अधिक होता है। इसके उलट सेक्स से परहेज करने वाले साथी तनाव, अपराध बोध, संकोच और शर्म से पीड़ित हो जाते हैं। तनाव से बचने के लिए और दिमाग को तरोताज़ा रखने के लिए संभोग करना सबसे उचित उपाय है। सेक्स के दौरान हमारे शरीर से फेरोमोन्स नामक रसायन निकलता है, जिससे हमारा शरीर सुगंधित हो उठता है। इसे संभोग इत्र भी कहा जाता है, क्योंकि यह सेक्स के सुख को बढ़ाने के लिए प्राकृतिक परफ्यूम का काम करता है। यह परफ्यूम दिमाग को अत्यधिक शांति और साधारण सुख प्रदान करता है। यह हमारे शरीर को उच्च रक्तचाप, मानसिक तनाव, हृदय रोग और दिल का दौरा जैसी गंभीर बीमारियों से दूर रखता है। वहीं दूसरी ओर संभोग से दूर भागने वाले लोगों में यह बीमारियां न होते हुए भी पाई जाती हैं। संभोग एक व्यायाम भी है। संभोग के दौरान हमारा शरीर काफ़ी मात्रा में ऊर्जा खर्च करता है और हमारे कई अंग इस दौरान व्यायाम की तरह ही काम करते हैं। इसीलिए सेक्स को एक प्रकार का व्यायाम भी कहना गलत नहीं है। अंतर बस इतना है कि इसके लिए किसी खास प्रकार के जूते, सूट और महंगी सामग्री की ज़रूरत नहीं होती। ज़रूरत है बस कमरे का दरवाज़ा बंद करने की। सेक्स शरीर की मांसपेशियों के खिंचाव को दूर करके इसे लचीला बनाता है। एक बार का संभोग तैराकी के 10 से 20 चक्कर और किसी थका देने वाली एक्सरसाइज से ज़्यादा असरदार होता है दोस्तों। दर्द की अचूक दवा है संभोग। जी हाँ दोस्तों, अगर आप नियमित सेक्स करते हैं तो आपको जोड़ों में होने वाले दर्द से भी राहत मिलती है। तो इस प्रकार से देखा दोस्तों आपने कि कैसे हम संभोग के द्वारा अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद।